Hello friends, मेरा नाम है उदित नारायण विश्वकर्मा और स्वागत है आप सभी का Udit Academy यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टाइप्स ऑफ कोर्स के बारे में। जैसे कि आपको यहाँ पे पता होगा, पिछली वीडियो हम बनाए थे जिसमें हम बात किए थे टाइप्स ऑफ कॉलेज के बारे में कि कॉलेज कितने टाइप के होते हैं और आपके लिए कौन सा कॉलेज बेस्ट हो सकता है। लेकिन आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टाइप ऑफ कोर्स के बारे में। तो यहाँ पे आप ये कन्फ्यूजन मत होइएगा कि लाइक इंजीनियरिंग के कोर्स के टाइप के बारे में बताएंगे, मेडिकल के कोर्स के टाइप के बारे में बताएंगे, पैरामेडिकल के बारे में बताएंगे या फिर मैनेजमेंट के बारे में बताएंगे। तो इस कोर्स के बारे में हम नहीं बात करने वाले हैं। हम बात करने वाले हैं Certificate, Diploma और ग्रेजुएशन कोर्स के बारे में कि ये क्या होते हैं। अगर आप डायरेक्ट ऐसे 12th complete किए हुए हैं और आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको सर्टिफिकेट करना चाहिए या फिर डिप्लोमा करना चाहिए या फिर आपको बैचलर यानी ग्रेजुएशन कोर्स करना चाहिए। जैसे मैं बात करूँ तो यहाँ पे अगर आप एग्जाम्पल के लिए कि आप फार्मेसी करना चाहते हो तो फार्मेसी में डी फार्मा करना चाहिए कि बी फार्मा करना चाहिए कि डायरेक्ट आपको फॉर्म डी करना चाहिए, तो इसके बारे में हम बात करेंगे। तो यहाँ पे ज़्यादातर होता है, देखिए सबसे पहला होता है अगर आप 12th complete कर ली हो अपना, तो जो है कि Certificate course या फिर Diploma course या फिर ग्रेजुएशन कोर्स, इन तीनों में आप डायरेक्ट 12th के बाद एडमिशन ले सकते हो। बहुत से कोर्स होते हैं जिसमें आप 10th के बाद भी एडमिशन ले सकते हो। मैं एक चीज़ पहले क्लियर कर दूं कि अगर आप जानकारी पूरा चाहते हैं और जानना चाहते हैं Certificate course और Diploma course और ग्रेजुएशन कोर्स के बारे में पूरी तरह से डिटेल में, तो वीडियो को आप शुरू से लेकर के लास्ट तक देखेगा। ऐसे बीच में आप वीडियो को छोड़ करके जाइएगा तो मुझे नहीं लगता कि आपको कुछ भी समझ में आएगा, फिर आप कहीं ना कहीं आधा ज्ञान जो है आपको कुछ काम का नहीं होगा। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं Certificate course के बारे में। देखिए Certificate course के बारे में हम बात करें कि कितना कम से कम ड्यूरेशन हो सकता है, इसका जो टाइमिंग है तो कुछ घंटों का भी हो सकता है और ये ज़्यादा से ज़्यादा एक साल तक का हो सकता है आपका Certificate course. अब बात करें किन के लिए बेस्ट है और क्या क्या कुछ इसके एडवांटेज हैं। देखिए Certificate course जो 10th complete करता है या फिर जो 12th complete करता है या फिर कहीं ना कहीं 8वीं 10वीं पास भी लोग कर सकते हैं इस कोर्स को, जिसमें कि अभी कोरोना वायरस में आप देखे होंगे बहुत से लोग स्टेटस में या फिर कहीं अलग अलग जगह सर्टिफिकेट लगा रहे थे कोरोना वायरस के। तो इसमें ऐसा कोई नहीं था कि लाइक इनका कुछ क्वालिफिकेशन होना चाहिए। तो बहुत से सर्टिफिकेट इस तरह के आपको मिलते हैं जिसमें किसी प्रकार की एजुकेशन क्वालिफिकेशन की जरूरत नहीं थी कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इतना चाहिए तभी आप इस सर्टिफिकेट को कर सकते हो, जो कि मैक्सिमम कुछ घंटे के होते हैं। अगर बात करें हम लाइक यहाँ पे कुछ Certificate course की, लाइक कि डिप्लोमा का जो Certificate course आते हैं, लैब टेक्नीशियन का कुछ Certificate course आते हैं, या फिर और अलग अलग प्रकार के बहुत से, चाहे आप इंजीनियरिंग में बात कर लीजिए, चाहे आप यहाँ पे पैरामेडिकल के अलग अलग सेक्टर में बात कर लीजिए, चाहे आप किसी भी फील्ड में बात कर लीजिए, आपको Certificate course मिल ही जाएंगे कोई ना कोई यूनिवर्सिटी या फिर कोई ना कोई वेबसाइट के थ्रू आप कर सकते हैं। तो ये जो होते हैं एक लिमिटेड आपको प्रोवाइड करते हैं, लाइक कि आप उस चीज़ में थोड़ा सा महारत हासिल की और उस चीज़ के बारे में आपको जानकारी है, उस चीज़ का आपके पास एक सर्टिफिकेट है। यहाँ पे ये भी हो सकता है आप कहीं इंटर्नशिप में जाते हो, कहीं अपने ट्रेनिंग में जाते हो, तो आपको एक सर्टिफिकेट दिया जा सकता है जिसमें आप देखोगे कि लाइक कुछ यूनिवर्सिटी का, कुछ कॉलेज का नाम लिखा हुआ है और सर्टिफिकेट उस पर लगा हुआ है। जैसे एग्जाम्पल की मैं यहाँ पे बात करूँ तो अगर मैं कुछ सर्टिफिकेट में कुछ ऐसा कोर्स बनाया हूँ और मैं चाहता हूँ कि मैं खुद आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड करूँगा अपने Udit Pharmacy के नाम से, तो एक ब्रांड है तो इसके नाम से मैं आपको सर्टिफिकेट एक दे सकता हूँ। तो ये होता है एक Certificate course. और इसका कुछ ऐसा नहीं होता है कि आप Certificate course करने के बाद आप बहुत बड़ा लाइक कुछ हासिल कर लिए हो। एक सर्टिफिकेट होता है जो कि लिमिटेड एक ऑफर आपको प्रोवाइड करता है। तो आप चाहते हैं कुछ कम समय में कुछ अच्छी जानकारी लेना, किसी स्पेशल फील्ड के बारे में जानना, तो आप इन कोर्स को कर सकते हो। बहुत से अलग अलग अब सेक्टर के जो कोर्स हैं, लाइक की बात करें हम यहाँ पे पैरामेडिकल, डिप्लोमा, मैनेजमेंट, इंजीनियरिंग, तो इसमें अलग अलग चीज़ का हो सकता है। लाइक कि इसका जो टाइम है कि किसी में 6 महीना तो किसी में 1 साल। अब बात करें पैरामेडिकल में तो बहुत से सेक्टर आ जाते हैं, चाहे लैब टेक्नीशियन हो गया आपका, नर्सिंग हो गया, फार्मेसी हो गया, ऑप्टोमेट्री हो गया, रेडियोलॉजी हो गया, यहाँ पे रेडियोग्राफर जो है, तो ये अलग अलग हो सकते हैं। तो इसका टाइमिंग जो है अलग अलग हो सकती है। लेकिन ये बात करें तो थोड़ा सा आपको कहीं ना कहीं कुछ प्रोवाइड करते हैं। यहाँ पे कुछ घंटों के कंपेरिजन में हम बात करें तो यहाँ पे आप देखे होंगे कि वोकेशनल ट्रेनिंग के द्वारा जो है नरेंद्र मोदी चलाए थे एक प्रधानमंत्री कौशल विकास, उसमें भी बहुत से Certificate course हैं, लाइक उसमें भी आप Certificate course कर सकते हो। तो वो भी एक प्रकार के Certificate course थे जो कि कुछ घंटों के थे, लाइक यहाँ पे 20 घंटा तो 1 महीना, 2 महीना, 3 महीना, 6 महीना, ऐसे अलग अलग के सब थे। तो अब तक जो है उम्मीद है आप Certificate course के बारे में समझ चुके होंगे। ठीक, अब बात करते हैं यहाँ पे हम Diploma course के बारे में। देखिए, diploma course certificate course से थोड़ा सा आपको ज़्यादा, थोड़ा सा कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा आपको वैल्यू प्रोवाइड करता है यहाँ पे। अगर आप किसी चीज़ में डिप्लोमा किए हो, लाइक कि डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग या फिर डिप्लोमा इन फार्मेसी या फिर डिप्लोमा इन जनरल नर्सिंग जिसको कि GNM बोलते हैं, या फिर और भी अलग अलग प्रकार के आप डिप्लोमा कर सकते हैं, like diploma in medical lab technology. तो ये Diploma course होते हैं। Diploma course करने के बाद कहीं ना कहीं आप उस चीज़ में एक महारत हासिल कर लेते हो और आप उससे रिलेटेड एक जॉब पा सकते हो। सर्टिफिकेट से वो ज़्यादा वैल्यू आपको प्रोवाइड करता है। और इसी प्रकार होता है आपका graduation course. Certificate course, यहाँ पे Diploma course की हम बात करें कि करने के लिए क्या कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होना चाहिए, तो Diploma course के लिए ऐसा नहीं कि आपको अगर कुछ भी आपका क्वालिफिकेशन नहीं है, जैसे Certificate course में था तो आप कर सकते हैं, या फिर आपको यहाँ पे लाइक कि 10th या 12th पास कंपलसरी रहता है। अगर आप कोई भी Diploma course करना चाहते हैं तो आपका 10th या पास मैक्सिमम की मैं बात कर रहा हूँ, बहुत ऐसे कुछ Diploma course होंगे जो कि आप 8वीं पास भी कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे जो मैक्सिमम की बात करें, चाहे इंजीनियरिंग की ले लीजिए, चाहे मैनेजमेंट की ले लीजिए, चाहे फार्मेसी की ले लीजिए, चाहे जर्नलिज्म की ले लीजिए, किसी भी आप सेक्टर की ले लीजिए, इस टाइप के जो भी डिपार्टमेंट है कहीं ना कहीं आपको 10th या 12th complete होना ही चाहिए। जैसे मैं कुछ एग्जाम्पल के थ्रू बात करूँ तो चाहे आप अगर DMLT करना चाहते हैं, diploma in medical lab technician, जो कि कहीं ना कहीं 2 साल का एक कोर्स है, टोटल आपको 1.5 साल लगते हैं, लेकिन टोटल कंप्लीट करने में आपको 2 साल लग जाते हैं, तो इसको करने के लिए आपका 12th complete होना चाहिए। या फिर आप बात करें डी फार्मा की, तो ये भी एक डिप्लोमा लेवल का कोर्स है, इसको करने के लिए भी आपका 12th complete होना चाहिए। चाहे बात करें डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग के लिए, जो कि पॉलीटेक्निक होता है, मैक्सिमम लोग पॉलीटेक्निक के नाम से जानते हैं, डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग, तो इसके लिए भी आपका 10th complete होना चाहिए। तो ये कुछ होते हैं इसके जो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। और कुछ कोर्स यहाँ पे 2 लाइक 2 साल के हो सकते हैं, कुछ कोर्स यहाँ पे 3 साल के हो सकते हैं। ठीक, इसके बाद हम बात करते हैं बैचलर्स डिग्री यानी ग्रेजुएशन कोर्स के बारे में। तो जो एक ग्रेजुएशन कोर्स होते हैं ये कहीं ना कहीं सबसे अच्छा होते हैं, क्योंकि इनको करने के बाद आप किसी एक फील्ड का कोई कोर्स किए हो लेकिन फिर भी आप बहुत से फील्ड के लिए एलिजिबल होते हो जॉब करने के लिए। जैसे मैं एग्जांपल के थ्रू बात करूं तो चाहे आप बीए किए हो या फिर बीएससी किए हो या फिर बीकॉम किए हो या फिर बी फार्मा किए हो या फिर बीटेक किए हो या फिर बैचलर्स में कोई और डिग्री आप ग्रेजुएशन कोर्स किए हो, लेकिन आप यूपीएससी जैसे एग्जाम को में बैठ सकते हो। यानी किसी भी एनी स्ट्रीम से आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट है तो आप उस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो और उस फॉर्म के एंट्रेंस एग्जाम में आप बैठ सकते हो। तो इस तरह के बहुत से गवर्नमेंट के फॉर्म आते हैं, इसमें बोल देता है एनी स्ट्रीम ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए आपका। तो आप कोई भी स्ट्रीम से ग्रेजुएशन कंप्लीट किए हैं तो आप उस कोर्स को कर सकते हो, लाइक उसके लिए आप एलिजिबल हो, एंट्रेंस एग्जाम दे सकते हो या फिर कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर सकते हो। जबकि यहाँ पे डिप्लोमा की बात करें तो डिप्लोमा ऐसा नहीं होता है। अगर आप किसी स्पेशल फील्ड में डिप्लोमा किए हो, लाइक नर्सिंग में या फिर इंजीनियरिंग में या फिर फार्मेसी में या फिर अलग मैनेजमेंट में, जर्नलिज्म में, तो आप उसी चीज़ में आगे जो है जॉब कर सकते हो। तो ये कहीं ना कहीं डिप्लोमा का जो है थोड़ा सा डिसएडवांटेज है अगर बात करें हम बैचलर्स या ग्रेजुएशन कोर्स से। तो अब बात करते हैं ग्रेजुएशन कोर्स मिनिमम कितने साल का हो सकता है और मैक्सिमम कितने साल का हो सकता है। तो जो आपका ग्रेजुएशन कोर्स है ये मिनिमम से मिनिमम 3 साल का होता ही होता है। 3 साल से कम का कोई भी आपको ग्रेजुएशन कोर्स यहाँ पे नहीं मिलने वाले हैं। और मैक्सिमम से मैक्सिमम आप जाएंगे तो 4, 4.5, 5 साल के भी हो सकते हैं कुछ कोर्स। या फिर कुछ ऐसा भी हो सकता है कि आपका 3 साल मैक्सिमम इसका टाइम है, लेकिन आप इसको 5 साल तक में भी कंप्लीट कर सकते हो। लाइक बात करें इग्नू वगैरह की तो बीएससी वगैरह में आप देखोगे ऐसे बीएससी बीएमए की कहीं ना कहीं 3 साल का है, लेकिन उसको आप ज़्यादा में भी लाइक बीच में कुछ एग्जाम छोड़ दिए हो तो आप और आगे भी उसको टाइमिंग ले जा सकते हो और इतना साल में कंप्लीट कर सकते हो। तो यहाँ पे बात करें बीए की, बीएससी की, बीकॉम की, तो ये सभी 3-3 साल के ग्रेजुएशन कोर्स हैं। लेकिन बात करें यहाँ पे बीटेक की या फिर बीएससी नर्सिंग की या फिर बी फार्मा की, तो ये भी एक ग्रेजुएशन कोर्स है, लेकिन ये 4 साल के ग्रेजुएशन कोर्स है। तो यही कुछ जो है डिफरेंस है और आप समझ चुके होंगे प्रॉपर जहाँ तक है सर्टिफिकेट और जो है डिप्लोमा और ग्रेजुएशन कोर्स में अंतर। अब बात करते हैं ग्रेजुएशन कोर्स करने के और कुछ एडवांटेज के बारे में। देखिए, अगर आप ग्रेजुएशन कोर्स यहाँ पे डायरेक्ट कंप्लीट कर लेते हो तो आप डायरेक्ट जो है मास्टर डिग्री यानी हायर एजुकेशन की तरफ जा सकते हो। लाइक यहाँ पे आप पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स कर सकते हो। ग्रेजुएशन कोर्स करने के बाद पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद आप डायरेक्ट यहाँ पे जैसे डॉक्टरेट डिग्री, पीएचडी जैसे कोर्स कर सकते हो। जबकि यहाँ पे आप Certificate course किए हो तो आपको सबसे पहले सर्टिफिकेट के बेस पे बहुत से कोर्स में एडमिशन नहीं होता है आगे। चाहे आप डिप्लोमा किए हो तो Diploma course में यहाँ पे बहुत में लेटरल एंट्री है। जैसे बात करें डी फार्मा करने के बाद बी फार्मा में आप लेटरल एंट्री ले सकते हो, लेकिन वहाँ पे 1 साल आपका टाइम वेस्ट जाएगा। अगर आप डायरेक्ट बी फार्मा में एडमिशन लेते हो तो 4 साल में कंप्लीट हो जाएगा। जबकि डी फार्मा करके बी फार्मा जाते हो तो आपको डायरेक्ट सेकेंड ईयर में एडमिशन होगा, फिर भी आपको वहाँ पे 3 साल टाइम देना पड़ेगा बी फार्मा में और 2 साल डिप्लोमा में, तो आपका कहीं ना कहीं ये 5 साल का हो जाएगा। इसी प्रकार से जब आप लाइक यहाँ पे पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग भी कर सकते हो या फिर डीएमएलटी करने के बाद बीएमएलटी कर सकते हो, लेकिन उसमें किसी प्रकार टाइम ड्यूरेशन में आपको कमी देखने को नहीं मिलेगी।
तो बहुत से ऐसे फील्ड हैं, बहुत से ऐसे कोर्स हैं जिसमें आप डिप्लोमा करने के बाद कहीं ना कहीं ग्रेजुएशन कोर्स करते हो तो आपको थोड़ा तो टाइम में बचत होती है, लेकिन कहीं ना कहीं थोड़ा आपका टाइम नुकसान भी जाता है। और बात करें अलग अलग किसी कोर्स में, तो सभी कोर्स में ऐसा नहीं है। अगर आप डिप्लोमा कोर्स करके ग्रेजुएशन कोर्स की तरफ जाते हो कि मुझे अब जो है ग्रेजुएशन इस कोर्स में जो है ग्रेजुएशन करना है, तो वो चीज़ आपको यहाँ पे पॉसिबल नहीं होगी, फिर से आपको स्टार्ट करना पड़ेगा। तो वो डिप्लोमा जो है आपका कहीं ना कहीं वेस्ट चला जाएगा, उसका कोई मतलब नहीं बनता। अगर आप बी फार्मा यहाँ पे कर लेते हो और आपका डी फार्मा की डिग्री आप सोचते हो कि ये मेरे लिए कुछ वैल्यू प्रोवाइड करेगी, तो ऐसा कुछ नहीं होता है। अरे यहाँ पे आप GNM है आपका या फिर NM है और आप BSc nursing कर लेता है कोई, तो यहाँ पे कोई मतलब नहीं बनता कि आप ग्रेजुएशन ऑलरेडी उस चीज़ में है, आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री, तो आप यहाँ पे लाइक डिप्लोमा का या फिर सर्टिफिकेट का कोई मतलब ही नहीं बनता उसी फील्ड में। अगर किसी और अलग फील्ड का है तो वो काम दे सकता है। तो ये कुछ होता है लाइक यहाँ पे बात करें मतलब ओवरऑल सभी के बारे में। तो अब यहाँ पे अगर आप लाइक ग्रेजुएशन कोर्स में डायरेक्ट एडमिशन लेते हो और आप एक अच्छा एजुकेशन चाहते हो और एक हायर स्टडी चाहते हो, तो आप हमेशा कोशिश कीजिए कि 12th के बाद हमेशा ग्रेजुएशन कोर्स में एडमिशन लीजिए। जैसे जो 4 साल के या फिर 3 साल के डिग्री प्रोग्राम होते हैं इसमें एडमिशन लीजिए। सर्टिफिकेट और डिप्लोमा की तरफ आने का कोशिश मत कीजिए। और आपके पास टाइम और पैसे की दोनों की कमी है और आप चाहते हैं जल्दी सेटल होना, तो आप यहाँ पे सर्टिफिकेट या फिर डिप्लोमा जैसे कोर्स में आ सकते हैं और ये भी ठीक है, लेकिन इसके कुछ जो है कि आप आगे नहीं कर सकते हो, एक लिमिटेड ऑफर आपको प्रोवाइड करते हैं, लिमिटेड आपको जॉब देते हैं, उसी फील्ड में देते हैं, जो कि हम सभी के बारे में बता चुके हैं। और एक चीज़ बता दूं न्यू एजुकेशन पॉलिसी के बारे में, बहुत से लोग यहाँ पे थोड़ा सा कहीं ना कहीं कन्फ्यूजन में होंगे कि अब तो ऐसा नहीं है, लेकिन आप अगर उसको सही से पढ़ेंगे तो मुझे जहाँ तक अभी तक नॉलेज है कि यहाँ पे टेक्निकल और लाइक कि मेडिकल को छोड़ करके है, लाइक यहाँ पे आप अगर वोकेशनल ट्रेनिंग में अलग कुछ कोर्स करते हो तो उसमें हो सकता है, लेकिन यहाँ पे टेक्निकल और लाइक कि इंजीनियरिंग की बात करें तो इसमें अभी तक ऐसा नहीं है कि आप 1 साल बाद छोड़ देते हो किसी ग्रेजुएशन कोर्स में एडमिशन लेकर के तो आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा, 2 साल बाद छोड़ देते हो तो आपको डिप्लोमा मिल जाएगा, और 3 साल टोटल कंप्लीट कर लेते हो तो आपको ग्रेजुएशन मिल जाएगा। अभी तक ये चीज़ शायद पॉसिबल नहीं है। I hope कि अगर ये क्लियर हो जाएगा तो मैं इस पर भी वीडियो बनाऊंगा और बताऊंगा कि हाँ न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत ये चीज़ संभव है। अगर आप डायरेक्ट एज एडमिशन लेना चाहते हो तो सर्टिफिकेट और डिप्लोमा न लेकर के आप डायरेक्ट ग्रेजुएशन कोर्स में एडमिशन लो, ताकि आपको 1 या 2 साल बाद कॉलेज ड्रॉप आउट भी करना पड़े, छोड़ना भी पड़े, तो आपको कुछ ना कुछ उसका सर्टिफिकेट मिले और उसको आप यूज करके अपने जॉब में कहीं काम लगा सकते हो और उसका आप बेनिफिट ले सकते हो। तो आज के वीडियो में यही कुछ, उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे सर्टिफिकेट, डिप्लोमा और ग्रेजुएशन कोर्स में अंतर। और प्रॉपर आपको समझ में आ गया है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि हाँ मुझे प्रॉपर समझ में आ गया। और फिर भी अगर कोई कन्फ्यूजन है, आपको समझ में नहीं आया है, तो आप कमेंट करके ये भी बताइएगा कि नहीं ये चीज़ क्लियर नहीं हो पाया, तो मैं कोशिश करूँगा कि मैं कमेंट में ही आपका रिप्लाई दे दूँ, या फिर मैं न्यू एक वीडियो बना दूँ जिसमें सर्टिफिकेट कोर्स के बारे में टोटल एक्सप्लेन कर दूँ, और एक और वीडियो बना दूँ जिसमें डिप्लोमा कोर्स के बारे में टोटल एक्सप्लेन कर दूँ, और एक वीडियो बना दूँ जिसमें ग्रेजुएशन कोर्स के बारे में और एक्सप्लेन कर दूँ, ताकि अलग अलग हो जाए, सर्टिफिकेट के लिए अलग, डिप्लोमा के लिए अलग और ग्रेजुएशन कोर्स के लिए अलग।
ये ओवरऑल सभी के बारे में बात की। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो और आप समझे होंगे। समझे होंगे तो जरूर इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को बाय बाय।